के ऊपर कोई कमर्शियल सुने तो हर लाइन के पीछे उस लाइन को उसी अंदाज में रिपीट कर दें। ये आपकी 24/7 प्रैक्टिस है जो कि आपको बाकी VoiceOver artist के मुकाबले में, जो कि आपके साथ ही शुरू कर रहे हैं, उनके मुकाबले में इधर ले जाएगी, क्योंकि ये आप twenty seven, 24/7 वो प्रैक्टिस कर रहे होते हैं। जैसे आप देखें लैंग्वेजेस के बारे में भी ये कहा जाता है कि आपने कोई लैंग्वेज सीखनी है तो थिंक, मतलब अंग्रेज़ी की अगर बात हो, think English, sleep English and drink English and eat English, you know, and everything English, तो वो आपको ख्वाबों में भी वही चीज़ आ रही होती है। जब चार पाँच छः दिन आप ये प्रैक्टिस करेंगे तो आप नींद में, मेरा ख्याल है, ख्वाबों को भी VoiceOver कर रहे होंगे, क्योंकि ये चीज़ आप में इतनी इनबिल्ट हो जाती है। तो ऑटोमेटिकली आपकी ये प्रैक्टिस शुरू हो जाएगी और फिर उसके बाद सैम्पल आपने कैसे बनाना है और क्लाइंट को कैसे रीच आउट करना है, इसके ऊपर हम बात अगली वीडियो में करेंगे इंशाल्लाह। लेकिन अपनी अभी बात को मेक सेंस करने के लिए मैं आपके सामने दिखा देती हूँ कि जो मैं बात कर रही हूँ, मेरी बात का मतलब क्या है। मैं अपने सामने इस वक्त ये फीड खोल रही हूँ, ये एक पेज खुला हुआ है, ये टैज़ो, आई होप कि आप लोग इसको टैज़ो ही बोलते हैं, ताज़ो नहीं बोलते। और जब हम किसी ब्रांड वगैरह के साथ कनेक्ट करते हैं तो हम उनसे पूछ लेते हैं कि उनकी ब्रांड की जो भी प्रोनाउंसिएशन है वो क्या है। अब आप इस वक्त ये सामने देख लें कि मेरे पास टैज़ो का पेज खुला हुआ है। वैसे स्पॉन्सर्ड एड, एड्स आ रही होती हैं, लेकिन उसके अलावा भी आपके सामने जो इस तरह की रैंडम पोस्ट आती हैं उस ब्रांड की, तो आप उसके लिए इस तरह से रिकॉर्ड कर सकते हैं। अब आप ये देखें, ये अब टैज़ो की एक पोस्ट है और इस पोस्ट के ऊपर ऊपर आपको कैप्शन लिखा नज़र आ रहा है। मैंने क्योंकि इसको सिर्फ एक दफ़ा पढ़ा है इसलिए पढ़ते हुए बार बार आपकी गलती होगी, and that is fine, that is part of the voice over, और वो हम आराम से अपनी एडिटिंग में निकाल देते हैं। सो, अब ये देखें, आपने अज्यूम ये करना है कि ये, ये चीज़ ये मैं अपना Facebook स्क्रॉल कर रही हूँ और मेरे सामने ये टैज़ो इंटरनेशनल का ऐड आया है, ये टैज़ो इंटरनेशनल की, अ, पोस्ट आई है। अब आपने क्या करना है, अगर आप 24/7 अपनी VoiceOver प्रैक्टिस जारी रखना चाहते हैं, इस चीज़ को अपने सामने रखें, रुकें, रिलैक्स करें, एक लंबा सा सांस लें, एक दो दफ़ा आप टेक्स्ट को पढ़ना चाहते हैं पढ़ लें, और उसके बाद आप सोचें कि अब आप VoiceOver artist हैं। So I am just going to do it, फिर आपको समझ में आ जाएगी कि मैं क्या कहना चाह रही हूँ। Tazo, best quality products at reasonable prices guaranteed. To order, www.tazofoods.com or message us at tazo.pk. Call us 0300 111 8296 or 0301 111 8296.
Tazo, best quality products at reasonable prices guaranteed. To order, www.tazofoods.com or message us at messenger slash tazo.pk. अब आप ये देखें कि मैंने इसके लिए कहीं पे कोई स्क्रिप्ट नहीं ढूंढी, मैंने इसके लिए कहीं पे जाके कुछ नहीं किया और ये ऑटोमेटिकली मेरे सामने एक ऐड आई थी जिस ऐड को मैंने रिकॉर्ड कर दिया है। मैंने बस इतना ही काम किया है। कहीं पे जाके कोई स्क्रिप्ट नहीं ढूंढी, कहीं पे जाके कोई ऐड नहीं ढूंढी, ऑटोमेटिकली आपकी फीड के ऊपर ही एड्स आ रही होती हैं जिनको आप रिकॉर्ड करें, रिकॉर्ड करें, रिकॉर्ड करें, तो आपकी जो VoiceOver प्रैक्टिस है वो खुद ब खुद हो जाती है। तो I am not sure कि टैज़ो वालों ने इससे पहले इस तरह की ऐड बनवाई है नहीं बनवाई, लेकिन ये अभी भी मैंने उनको ऐड बनवा दी। <laughs> तो नीचे जाते हैं, एक और ऐड टैज़ो की कवर करते हैं, उसके बाद हम एक और पेज के ऊपर चलते हैं। अब आप ये देखें, ये इनकी एक ये इनकी एक कैप्शन लिखा हुआ है इनकी एक पोस्ट के साथ, जो इस वक्त आपके सामने भी नज़र आ रहा होगा आपको। अब हम इसको पढ़ लेते हैं। Rich, smooth and flavorful cream cheese available at rupees 750 for 400 grams. Whether it's a cheesecake, a tart, pancake, pancake topping, cake frosting, or any other dessert, our cream cheese will give you the perfect flavor and texture. You can even use it as a spread because it's so damn delicious. Tazo, best quality products at reasonable prices guaranteed. To order, www.tazofoods.com or message us at messenger slash tazo.pk. आपके Facebook की फीड के ऊपर और मुख्तलिफ़ तरीक़ों से रिकॉर्ड करना चाहें मुख्तलिफ़ तरीक़ों से रिकॉर्ड कर लें। इसको इस तरह से आप थोड़ा एक्साइटिंग वे में भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। Rich, smooth and flavorful cream cheese available at available at rupees 750 for 400 grams. Whether it's a cheesecake, a tart, pancake topping, cake frosting, or any other dessert, our cream cheese will give you the perfect flavor and texture. You can even use it as a spread. You can even use it you can even use it as a spread because it's so damn delicious. Tazo, best quality products at reasonable prices guaranteed. So so, ये आपकी ऑटोमेटिकली स्क्रिप्ट हो गई और उसकी आपकी VoiceOver की प्रैक्टिस हो गई। अब मैं आपको एक और पेज पे लेके चलती हूँ जो कि क्लॉथिंग का पेज है। क्लॉथिंग, फूड, इस तरह के सारे पेजेस आपके सामने आते रहते हैं और ऑटोमेटिकली वो चीज़ आपकी प्रैक्टिस की वजह बनती रहती है। आ, दूसरे पेज पे चलते हैं और ये पेज जो है ये अदन्स लिबास के नाम से ये पेज है और आ, ये कोई क्लॉथिंग का ब्रांड है।
सो, इनकी भी एक पोस्ट है इस वक्त मेरे सामने और उसके ऊपर आप कैप्शन देख लें। देखें बाज़ जगह आपको कैप्शन उसके ऊपर आप कैप्शन देख लें। देखें बाज़ जगह आपको कैप्शन पे कुछ नहीं मिलेगा, आपको एक इमेज मिलेगी, उसके ऊपर कुछ ना कुछ लिखा होता है, उसे रिकॉर्ड कर लें। उसे रिकॉर्ड नहीं करना, इसी तरह से जैसे आपने ये है अभी आपके सामने कैप्शन है तो कैप्शन को ही आप अपनी कमर्शियल की स्क्रिप्ट समझें और उसको रिकॉर्ड करना शुरू कर दें, उसको मुँह ही मुँह में बोलना शुरू कर दें। आ, इनकी भी फर्स्ट करना शुरू कर दें। आ, इनकी भी फर्स्ट टू पोस्ट जो हैं वो बड़े मज़े की हैं कि पहली वाली आप थोड़े से सीरियन स्टाइल में कर सकते हैं, ऑटोमेटिकली ऐसा हुआ है, इत्तफाकन हुआ है। जो दूसरी पोस्ट है वो थोड़ी सी एक्साइटिंग वाली हम कर सकते हैं। सो, इस वक्त आप ये देख लें कि अदन्स लिबास की, and once again I hope कि आप इसको अदन्स लिबास ही बोलते हैं। Presenting a must-have two-piece Jacquard Karandi and Jacquard Viscose collection to add an alluring glimpse to you. Shop now. www.adanslibas.com. Presenting to you a must-have two-piece Jacquard Karandi and Jacquard Viscose collection and Jacquard Viscose collection to add an alluring glimpse to you. और ये जो बीच बीच में आपको कहीं गलतियाँ आती हैं या बोलते बोलते कहीं आप अटक जाते हैं, आप अपनी रिकॉर्डिंग को कंटिन्यू रखें, क्योंकि जो रिकॉर्डिंग का फाइनल फेज़ होता है पोस्ट प्रोसेसिंग का, उसमें ऐसी सारी चीज़ें कवर हो जाती हैं। तो कि कोई इसको वैसे भी हम टंग ट्विस्टर बोलते हैं या स्टटरिंग बोलते हैं, बाज़ दफ़ा एक वर्ड पे आपको पचास पचास दफ़ा भी रिपीट करना पड़ता है कि वो वो आपसे बोला नहीं जा रहा होता, या बोलते बोलते आप किसी लफ्ज़ को बहुत गलत बोल देते हैं, कोई प्रोनाउंसिएशन गलत बोल देते हैं, दैट इज़ फाइन बिकॉज़ यही आपकी प्रैक्टिस है। अब आप दूसरे स्क्रिप्ट के ऊपर आ जाएं जो कि इनकी दूसरी पोस्ट है। Get ready. Get ready to explore a delightful Umang for kids. A wide, a wide ready-to-wear range of classical and contemporary outfits to make your kids look more adorable. Redo, इसको थोड़ा सा और डिफरेंट स्टाइल में आप कर Explore a delightful Umang for kids. A wide ready-to-wear range of classical and contemporary outfits outfits to make your kids look more adorable. Shop now. www.adanslibas.com/collection/kids. ठीक है, तो ये चीज़ आपके सामने है और ये मैंने आपको यही बताना था आज की इस वीडियो के अंदर कि आप कैसे 24/7 अपनी VoiceOver की प्रैक्टिस जो है वो उसको जारी रख सकते हैं और कैसे आपको ऑटोमेटिकली स्क्रिप्ट्स मिलेंगी आपकी सारा दिन Facebook की फीड के ऊपर, आपकी इंस्टा की फीड के ऊपर, और कैसे उन्हीं स्क्रिप्ट्स का इस्तेमाल करते हुए आप अपनी ना सिर्फ VoiceOver प्रैक्टिस को जारी रख सकते हैं बल्कि उन्हीं कैप्शंस का इस्तेमाल करते हुए आप अपने VoiceOver के सैम्पल्स भी बना सकते हैं।
आप अपने VoiceOver के सैम्पल्स भी बना सकते हैं। So until next video, take care of yourself. और आपके कोई सवाल हो VoiceOver रिलेटेड आप नीचे कर सकते हैं, जिसका जवाब मुझे आता होगा मैं खुद दे दूँगी, जिसका जवाब मुझे नहीं आता होगा हमारे साथ बहुत सारे प्रोज एंड प्रोफेशनल्स हैं, मैं आपको उसका जवाब के लिए उम, उनको बुला लूँगी। <laughs> Thank you very much and अल्लाह हाफ़िज़।